Hello students, class 9th mathematics chapter quadrilateral. NCERT book से हम लोग क्वेश्चंस कर रहे थे। NCERT बुक निकाल लीजिए, मैंने निकाल ली है। करते हैं, देखो आज एग्जाम्पल 4 करेंगे, ठीक है। देखिएगा एग्जाम्पल 4 मैं रीड करता हूं। Two parallel lines L and M are intersected by a transversal P as shown in figure. ठीक है, देखो यहाँ पे टू लाइंस है, एक लाइन तो ये रही जिसको हमने L से डिनोट किया है, दूसरी लाइन ये रही जिसको हमने M से डिनोट किया है, ये लाइन L और M, और ये ट्रांसवर्सल P। ठीक है, हमेशा लाइंस को स्मॉल लेटर से प्रेजेंट करते हैं, L M P। ठीक है जी, अब प्रूफ क्या करना है हमें, अच्छा दोबारा रीड करता हूं। Two lines L and M are intersected by transversal P, see figure 8.15। Figure दे रखा है तो उसमें ये सारी नेमिंग दे रखी है, ठीक है, राइट, जो यहां पर है, है ना, कंफ्यूज नहीं होना, ये कैपिटल पी है, राइट। तो लाइंस को हमेशा स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं और पॉइंट्स को हमेशा कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं। तो देख रहे हैं कैपिटल लेटर, ठीक है, ये स्मॉल लेटर में लिखा है मैंने, ये लाइंस को डिनोट कर रहा है और ये पॉइंट्स हैं जो कैपिटल लेटर से डिनोट हो रहे हैं। ओके, प्रूफ क्या करना है, show that quadrilateral formed by the bisector of interior angle is a rectangle. चलिए प्रूफ क्या करना है इसको समझते हैं। सबसे पहले वो बोल रहा है इंटीरियर एंगल्स लो। जैसे यहां पर ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट कर रहा है तो ये जो दो लाइन है, इन दोनों लाइनों के बीच में जो एंगल्स बन रहे हैं, कौन से, ये, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, 1 2 3 4, ये चारों इंटीरियर एंगल्स हैं, है ना। ये भी हमने लाइंस एंड एंगल्स में पढ़ा हुआ है, जो मैं बार बार बोल रहा हूं हर क्लास में, ठीक है। लाइंस एंड एंगल्स, ट्रायंगल्स अगर नहीं आता है तो ये चैप्टर समझ में आना मुश्किल है, ठीक है। चलिए, तो हमने पढ़ा था ये दो लाइन है, इनके बीच में ये इंटीरियर एंगल्स हैं, 1 2 3 4, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये जो इंटीरियर एंगल्स हैं इनके बाइसेक्टर ड्रॉ करने हैं। जैसे ये जो इंटीरियर एंगल ए है इसका बाइसेक्टर ड्रॉ किया, राइट। फिर इसका बाइसेक्टर ड्रॉ किया, ये वाला इंटीरियर एंगल, उसी तरीके से इसका बाइसेक्टर ड्रॉ किया, उसी तरह से इस एंगल का बाइसेक्टर ड्रॉ किया। तो ऐसा करने पे आपको एक QUADRILATERAL मिल रहा है, इसको नाम दे रखा है बुक में बी और इसको डी। तो आपको प्रूफ करना है ये जो QUADRILATERAL ABCD बना ये क्या है, यहाँ पर रेक्टेंगल है। This is what you have to prove. ठीक है, बात समझ में आ गई होगी क्या प्रूफ करना है। ठीक है, इसको थोड़ा और पास से कर देंगे तो हमें उधर जगह मिल जाएगी। ओके, चलिए अब हमें यहाँ पर ये प्रूफ करना है ABCD रेक्टेंगल है। प्रूफ स्टार्ट करते हैं, इधर जगह नहीं है, उधर से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, राइट। चलिए सबसे पहले मैंने यहां पर लिखा AB is the bisector of angle PAC। लिख सकते हैं AB is the bisector of angle PAC। मैं दोबारा बना देता हूं यहां पर, चाहे तो ज़्यादा अच्छे से आपको दिखेगा। ये लाइंस थी, ये ट्रांसवर्सल है, ये वाला पॉइंट P, ये वाला पॉइंट A, ये वाला पॉइंट C, देख रहे हैं ना, PAC। तो इसमें जो ये वाला एंगल है, ठीक है, PAC कहलाएगा, PAC ये वाला एंगल, इसका बाइसेक्टर है AB। ठीक है, AB इसको बाइसेक्ट कर रहा है, मतलब टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। ठीक है, मतलब हम लिख सकते हैं angle PAB equals to angle BAC। PAB मतलब ये वाला एंगल, BAC मतलब ये वाला एंगल। एंगल का नेमिंग देना तो आता है ना, जिस एंगल को बताना है उसका वर्टेक्स बीच में रहना चाहिए। ठीक है, तो PAB ये वाला एंगल, फिर BAC, ये दोनों आपस में इक्वल हैं। हमने मान लिया let angle PAB equals to angle BAC equals to X। हमने माना ये X है तो ये भी क्या होगा, X। ठीक है ना, ये X है तो ये भी क्या होगा, X। इतना क्लियर है, इतनी बात समझ में आ रही है। चलिए आगे चलते हैं, अब इधर आ जाते हैं इसी तरफ। Okay, BC is the Bisector of angle A C Q. B C bisector है किसका? ए सी क्यू। अगर इधर समझ में नहीं आ रहा है तो इधर बना देता हूं मैं। जैसे ये ट्रांसवर्सल है, ये वाला पॉइंट ए है, ये वाला पॉइंट सी है और क्यू, और ये लाइन है बी सी। तो B C is the bisector of angle A C Q. Centre वाला जो वर्टेक्स है वो वाला एंगल लेंगे हम, ये वाला एंगल ए सी क्यू, इसका बाइसेक्टर है बी सी, मतलब ये वाला एंगल इसके इक्वल है, है ना। तो ऐसा लिख सकते हैं angle B C A is equals to angle B C Q, B C A B C Q. तो हमने मान लिया let angle B C A B C Q equals to Y. तो हमने मान लिया ये दोनों आपस में इक्वल है ना, तो अगर ये वाई है तो ये भी क्या होगा, वाई। ठीक है जी, इतनी बात क्लियर हो गई, फाइन। पॉज करके लिख लो, फिर अपन आगे चलते हैं। चलिए, आपने लिख लिया होगा, मैं इसको रब कर देता हूं। तो हमें यहां पर इसको रेक्टेंगल प्रूफ करना है, ठीक है। तो उसके लिए हमने ये पहला स्टेप किया, ठीक है। हम क्या करने जा रहे हैं आप देखिएगा। ओके, अब आप देखो हमें इसको रेक्टेंगल प्रूफ करना है। याद है ना, QUADRILATERAL को रेक्टेंगल प्रूफ करने के लिए क्या था, हमने पढ़ा था किसी भी QUADRILATERAL को रेक्टेंगल प्रूफ करने के लिए उसको क्या प्रूफ करना पड़ेगा, पहले पैरेललोग्राम, और पैरेललोग्राम में हम प्रूफ कर दें, क्या प्रूफ कर दें, one angle is of 90 degree या फिर डायगोनल्स आर इक्वल, इन दोनों में से कोई एक और, तो वो क्या बन जाएगा, रेक्टेंगल। चार्ट पढ़ा था ना अपन ने, ठीक है। तो QUADRILATERAL को पहले पैरेललोग्राम प्रूफ करना, पांच कंडीशन है, उनमें से कोई एक प्रूफ कर दें तो पैरेललोग्राम बन जाएगा। उसके बाद उसमें इन दोनों में से कोई एक कंडीशन प्रूफ कर दे तो क्या बन जाएगा, रेक्टेंगल।
ठीक है, ऐसा मैंने चार्ट में बताया था। फिर अपन ने एक चीज और डिस्कस करी थी, क्या डिस्कस किया था? अगर आप किसी भी QUADRILATERAL में चारों एंगल, ठीक है, all the four angles is of 90 degree, आप प्रूव कर दें कि चारों एंगल 90 डिग्री हैं तो वो क्या बन जाएगा? रेक्टेंगल। ऐसा भी किया था अपन ने, चारों एंगल 90 डिग्री। जब हम चारों 90 प्रूव करते हैं तो ये कंडीशन भी पूरी हो जाती है और ये भी पूरी हो जाती है। एक ही चाहिए था 90, हमने तो चारों कर लिया, तो पैरेललोग्राम भी हो जाता है और रेक्टेंगल भी बन जाता है। ऐसा मैंने पूरा आपको समझाया था कि ऐसा क्यों, चारों 90 होने से पैरेललोग्राम कैसे हो जाएगा, ठीक है, राइट, वो मैंने वहां पर समझाया है। तो फिलहाल मैं इस पे जाना चाह रहा हूं। जैसे हम इस QUADRILATERAL में ए बी सी डी में चारों एंगल 90 कर देंगे तो वो क्या बन जाएगा? रेक्टेंगल बन जाएगा। ऐसा हम पहले भी कर चुके हैं, ठीक है, करें, चलो करते हैं। मैं इसको रब कर देता हूं। ओके, तो अब आपको स्ट्रैटेजी समझ में आ गई। हम करना क्या चाह रहे हैं, हमें चारों एंगल यहां पर क्या प्रूव करने हैं, 90 डिग्री प्रूव करने हैं, ठीक है। तो इससे क्या प्रूव हो जाएगा, रेक्टेंगल। तो अब मैंने ट्रायंगल लिया, इन ट्रायंगल बी ए सी, दिख रहा है बी ए सी, नहीं दिख रहा है तो यहां पर अलग से बना देता हूं, ऐसे कुछ इस तरह से बन रहा है, ठीक है, राइट। बी ए सी, ये वाला पार्ट यहां पर एक्स है और ये वाला पार्ट यहां पर वाई है। बी ए सी, ये ट्रायंगल बन रहा है। ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री, ठीक है। तो हम ऐसा लिख सकते हैं, angle B plus angle B C A plus angle B A C equals to 180 degree. Triangle में तीनों एंगल का सम क्या होता है, 180 degree. This this this. Angle B हमें पता नहीं है, बी सी ए इसको हमने क्या माना है, वाई, बी ए सी इसको हमने माना है एक्स, राइट। तो एंगल बी इक्वल्स टू कितना हो गया, 180, इसको उधर ले जाते हैं, ये प्लस है इधर जाके माइनस हो जाएगा, ये प्लस है इधर जाकर माइनस हो जाएगा, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं, माइनस कॉमन ले लूँ तो अंदर साइन चेंज हो जाएंगे, 180 माइनस एक्स प्लस वाई।
ठीक है, पहली चीज इतनी बात में आ रही है। टारगेट क्या है? इस QUADRILATERAL को रेक्टेंगल प्रूव करने के लिए सारे एंगल 90 करेंगे। ओके, अब आगे आते हैं। ए बी, आ, या फिर हमें इस तरह से दे रखा है, मैं ऐसा लिख देता हूं यहां पर, L is parallel to M, line L is parallel to M, ठीक है, ये वाली line L is parallel to M, ठीक है, राइट। ये यहां पर दे रखा है बुक में two parallel lines L and M, ठीक है। यहां पर और लिख देता हूं L is parallel to M, आप गिवन में लिख लेना प्लीज, ठीक है। ये दोनों पैरेलल हैं यहां पर, L is parallel to M and P is the transversal, transversal है, ठीक है। ये L, M और P यहां पर क्या है, ट्रांसवर्सल है। अगर ऐसा है तो इन दोनों एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री, ठीक है। हमने पढ़ा था लाइंस एंड एंगल्स में, फिर वही बात आ गई, lines and angles. The sum of interior angles on the same side of transversal is of 180 degree. Transversal के सेम साइड पर जो इंटीरियर एंगल होंगे उनका सम 180 डिग्री होगा, ठीक है, राइट। तो ये हमें पॉइंट P दे रखा है, ये A दे रखा है, हम्म, ये C दे रखा है, ये Q। तो हम ऐसा लिख सकते हैं angle PAC plus angle QCP equals to 180 degree. PAC QCP, CA sorry, ठीक है, QCA, ये वाला एंगल, दोनों का सम कितना है 180 डिग्री। PAC, PAC कितना है 2x, कैसे, ये रहा x plus x 2x। उसी तरह से QCA कितना है 2y, देखिएगा ये भी y था ये भी y, तो दोनों मिलकर कितना हो गया 2y। तो हम ऐसा लिख दें यहां पर 2x plus 2y equals to 180। इन दोनों में से 2 कॉमन ले लें, राइट, 2 उधर जाकर डिवाइड हो जाएगा, तो x plus y equals to कितना आ जाएगा 90 डिग्री। तो इस तरह से x plus y की वैल्यू कितनी आ गई 90। क्या करेंगे इस वैल्यू का देखते हैं, ठीक है, राइट। इसको हम लोग नाम दे देते हैं 2, राइट। तो पॉज करके लिखो, फिर अपन आगे चलते हैं। चलिए, आपने लिख लिया होगा, मैं इसको रब कर देता हूं।
ये अच्छे हैं जो एग्जाम्पल्स हैं, ये बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स कवर करते हैं, ठीक है। चलिए अब आप देखो, ये लास्ट वाले स्टेप्स मैं यहाँ पे लिखे रहने देता हूँ। एंगल बी क्या था, 180 माइनस एक्स प्लस वाई, तो इस x प्लस वाई की वैल्यू मैं इधर रखना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं by substituting the value of x plus y in equation 1 we get, 1 में रखते हैं तो angle B equals to 180 minus x plus y, है ना, 180 माइनस एक्स प्लस वाई की जगह हम क्या रख देंगे यहाँ पर 90। तो एंगल बी इक्वल्स टू क्या हो गया, 180 माइनस 90 कितना हो गया, 90, ठीक है। इस तरह से हमने अपनी पहली मंजिल पाली कि ये कितना है, 90 डिग्री, राइट। चलिए तो मैं इसको रब करता हूं पहले, फिर अपन आगे डिस्कस करेंगे। एक काम करो, आप इसको भी लिख लो ताकि पूरा सेट कंप्लीट हो जाएगा। मैं हट जाता हूं, आप लिख लें इसको। चलिए आपने लिख लिया होगा तो मैं इसको भी रब कर देता हूं। तो हमारा पहला टारगेट पूरा हुआ, एंगल बी इक्वल्स टू कितना हो गया, 90 डिग्री। ओके, अब अपन आगे चलते हैं। चलिए ओके, अब आप देखिएगा ये काम 90 हो चुका है। अब मैं यहां पर इस तरह से दोबारा लिख रहा हूं, L is parallel to M, L is parallel to M and P is the transversal, और P यहां पर क्या है, ट्रांसवर्सल, ठीक है, कुछ इस तरीके से P ट्रांसवर्सल है, ये वाली लाइन L है, ये वाली लाइन M है। यहां पर पॉइंट है, ये वाला पॉइंट P दे रखा है बुक में, ये A है, ये C है, ये Q है, ये R है, ये S है, राइट। अब आप ध्यान से देखिएगा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों आपस में क्या होंगे, equal, right, alternate interior angles, ठीक है। तो ये 2x है, तो ये भी क्या हो जाएगा यहां पर 2x।
बात में आ रही, ये टू एक्स है तो ये भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, two x, alternate interior angles. ठीक है, तो मैं ऐसा लिख दूं यहाँ पर angle P A C, P A C is equals to angle A C R, A C R. ठीक है, जिस एंगल को बताना होता है उसका वर्टेक्स बीच में रखना है बस। ठीक है, A C R. Y alternate लिखिएगा आप, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। ठीक है, तो देयरफॉर एंगल पी ए सी मतलब ये वाला equals to angle A C R equals to two x, इसलिए दोनों एंगल क्या हो जाएंगे टू एक्स। ये तो टू एक्स है ही सही, हमने माना था एक्स और एक्स तो टू एक्स हो गया, तो ये भी टू एक्स हो जाएगा। फाइन, इतना क्लियर है? पॉज करके लिखो, फिर अपन आगे चलते हैं। चलिए, आपने लिख लिया होगा। ठीक है, अब मैं इसको रब कर रहा हूं। अब आप देखिए, दोबारा आगे मुझे यही करना है पर कुछ और करेंगे। अब आप इस एंगल पे कंसंट्रेट करें, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल। ठीक है, सब कुछ कंडीशंस वही हैं। L is parallel to M, P is the transversal, इस तरीके से। तो अब मैं ये कहना चाहता हूं कि ये वाला एंगल इसके इक्वल होगा। Again same reason, alternate interior angles. ठीक है, right. Angle Q C A, Q C A is equals to angle S A C, S A C. इसको हमने ऑलरेडी टू वाई माना हुआ है, तो ये भी क्या हो जाएगा यहां पर टू वाई। ठीक है, ये टू वाई है तो ये भी two y. Alternate interior angles क्यों इक्वल है ये दोनों? ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। ठीक है, लाइंस एंड एंगल्स पढ़ोगे ना तो ही ये बातें बिल्कुल अच्छे से क्लिक करेंगी। ओके, तो हमने मान लिया, ठीक है, कि ये टू वाई था तो ये भी क्या हो जाएगा टू वाई। तो therefore angle Q C A, Q C A equals to angle S A C equals to two Y. ये टू वाई है तो ये भी क्या होगा टू वाई। ठीक है, तो इसको पॉज करके लिख लें, फिर अपन आगे चलेंगे। चलिए भाई, आपने लिख लिया होगा, मैं इसको रब कर देता हूँ। ठीक है, तो ये छोटा छोटा पार्ट मैं लिख के रब करवा रहा हूँ ताकि एक एक इंफॉर्मेशन आपके पास पहुंचती जाए। ठीक है, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है वैसे तो ये, बस थोड़ा प्रेजेंटेशन इसमें ज़्यादा है। ऑब्जेक्टिव होता तो खटाखट हो जाता, पर सब्जेक्टिव है तो हमें इसको प्रॉपरली रिप्रेजेंट करना है। ठीक है, चलिए दोबारा यहाँ पर आते हैं हम।
ठीक है, मैं लिखता हूं यहां पर AD is the bisector of angle SAC। जो AD है, ऐसा क्वेश्चन में गिवन है, ये SAC का बाइसेक्टर है, मतलब कुछ इस तरीके से बना देते हैं। ये रहा, ये ट्रांसवर्सल है, ये वाला पॉइंट S है, ये वाला पॉइंट A है, ये वाला पॉइंट C है, और AD ठीक है इसका बाइसेक्टर है। AD इस एंगल का बाइसेक्टर है, मतलब इसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है, राइट। तो हम ऐसा लिख सकते हैं, therefore angle SAD, SAD equals to angle DAC, DAC, समझ गए ना? जिस एंगल को बताना होता है उसका वर्टेक्स बीच में, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में इक्वल है क्योंकि बाइसेक्टर है। बात में आ गए। अब आप ध्यान से देखो, ये पूरा एंगल कितना था? ये पूरा एंगल 2x था, अभी हमने देखा था ये पूरा 2x है। तो that means क्या हो जाएगा, अगर ये बाइसेक्टर है तो ये x और ये x हो जाएगा। ये पूरा 2x था और इसको इक्वल डिवाइड कर रहा है तो कितना हो जाएगा x और x। तो therefore angle SAD equals to angle DAC equals to half of angle SAC। इस पूरे एंगल का हाफ होगा पूरे का, राइट। और ये जो पूरा एंगल है SAC, ये पूरा एंगल क्या है, 2x है, और AD इसको इक्वल डिवाइड कर रहा है दो पार्ट्स में, मतलब आधा आधा हो जाएगा। फाइन फाइन, तो हाफ ऑफ दिस, तो that means कितना हो जाएगा x, ये x, ये x। अब डायरेक्ट भी लिख सकते हो, ठीक है। चलिए भाई, ये बात समझ में आ गई होगी आपको। ओके फाइन, तो हमें पता लगा कि ये वाला पोर्शन भी x है और ये वाला पोर्शन भी क्या है, आ, okay, I am, I am really very sorry, I am sorry, मैंने गलत बोल दिया, ये y है, ये पूरा y था, ठीक है। Okay, I am sorry, S A C, ये पूरा टू वाई था, है ना, ये टू, ये टू वाई तो ये भी two y, alternate interior angles, ठीक है, राइट, फाइन। तो ये टू वाई था तो इसका हाफ होगा, ठीक है, राइट, तो कितना हो जाएगा y, I am sorry, प्लीज कंफ्यूज नहीं होएगा, बात में आ गई ना। ये पूरा टू वाई है, ए डी बाइसेक्टर है, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, तो क्या हो जाएगा वाई वाई, राइट। चलिए आ, इसको पॉज करके लिखो, फिर अपन आगे चलते हैं। चलिए आपने लिख लिया होगा तो मैं इसको रब कर देता हूं। ओके, आगे चलते हैं। अगेन आप देखिएगा, मैंने यहां पर लिखा C D is the bisector of angle A C R. जो सी डी है वो एंगल ए सी आर का बाइसेक्टर है। यहां पे बना दें कुछ इस तरीके से, ए सी एंड आर, ये एंगल है, इसका बाइसेक्टर है सी डी। तो इसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, मतलब ये वाला पार्ट इसके इक्वल है, ठीक है। तो हम ऐसा लिख सकते हैं यहां पर angle D C A, D C A is equals to angle D C R, ठीक है। जिस एंगल को बता रहे हैं उसका वर्टेक्स बीच में होना चाहिए। बाइसेक्टर है मतलब टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, half of angle A C R, A C R, ये जो एंगल है ए सी आर इसका हाफ होगा ये, ठीक है, राइट। ये बाइसेक्टर आधा आधा, ठीक है। अब आप देखो A C R, A C R ये वाला एंगल, ठीक है, इसके इक्वल था, याद है ना, ऐसे बना हुआ था। ये वाला एंगल इसके इक्वल था, ये टू एक्स है तो ये भी क्या होगा two x. Alternate interior angles हम पहले प्रूव कर चुके हैं, तो ये पूरा का पूरा टू एक्स है ए सी आर, तो ए सी आर की जगह क्या रख देते हैं टू एक्स, कैंसिल हो गया, तो दैट मीन्स ये कितना हो जाएगा एक्स, ये एक्स है तो ये भी कितना होगा एक्स, ठीक है। इधर आ जाते हैं, तो ये एक्स है तो ये भी कितना होगा एक्स, बस में आ गई, ठीक है, राइट। इसको भी लिख लो, फिर अपन आगे चलते हैं। चलिए भाई, आपने लिख लिया होगा, मैं इसको रब कर देता हूं।
अब हमारा काम लगभग पूरा होने वाला है। अब आपके सामने ये पूरी चीज़ें हैं, कौन सी चीज़ क्या है यहाँ पर, क्या x है और क्या y है। ठीक है जी, चलिए अब मैंने लिया यहाँ पर in triangle D A C, right, कुछ इस तरह से बन रहा है D A C, D A C. यहाँ पर बहुत कुछ लिखा हुआ है इसलिए मैंने अलग से बना दिया। मैं इस ट्राइंगल की बात कर रहा हूं जिसमें ये वाला एंगल y है, ये वाला एंगल x है। ठीक है, डी ए सी। आप भी क्या इस तरह से अलग-अलग डायग्राम बनाकर फिर समझना, एग्जाम में ये सब बनाना ज़रूरी नहीं है, ये बस मैं आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ क्योंकि इधर समझाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, बहुत कुछ लिखा हुआ है। तो इस तरह से हमने एक सब फिगर बना लिया। ओके, हमें पता है ट्रायंगल में तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होगा। Angle D, angle D A C plus angle D C A equals to 180 degree. Angle D, right, angle D A C, D A C कितना है Y, D C A कितना है X, right. अब आप देखो हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं, इक्वेशन 2 अपन ने माना था कि x plus Y की वैल्यू कितनी है 90, तो इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो angle D equals to 180 minus 90, angle D equals to कितना हो जाएगा 90 डिग्री। ठीक है, तो ये भी हमने क्या प्रूव कर दिया 90। ठीक है, तो एक काम और हुआ। अब आप देखो एंगल ए को ध्यान से देखो, एंगल ए, ठीक है, राइट, या फिर मैं इस तरह से बोलूं, एंगल ए कहना सही नहीं होगा, मैं यहां पर बोलता हूं angle B A D, focus कर रहे हैं बी ए डी है ना, राइट। क्या इस B A D, B A D इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, angle B A C plus angle D A C, समझ रहे हैं ना, जैसे कुछ इस तरह से बना हुआ है, ये वाला पॉइंट ए है और ये वाला पॉइंट डी है, तो बी ए डी इस एंगल की बात कर रहे हैं, इस एंगल की, ठीक है, right, B A D, right, ये वाला पॉइंट सी है, तो मैंने क्या बोला, B A C plus D A C, दोनों को प्लस कर देंगे, ठीक है, राइट, तो क्या आ जाएगा, बी ए डी। तो ये वाला एंगल देखो आप, बी ए सी, ये तो हमने ऑलरेडी क्या मान लिया है, एक्स बी ए सी, और D A C, D A C इसको हमने क्या मान लिया है, वाई। समझ पा रहे हैं, ठीक है, right, B A C D A C, clear हो रहा है क्या, ठीक है, right, B A C D A C, okay. तो that means angle B A D equals to B A C कितना है, एक्स, डी ए सी कितना है, वाई, और एक्स प्लस वाई हमने पहले कितना प्रूव कर दिया था, पहले ही प्रूव कर दिया था हमने, एक्स प्लस वाई कितना है, 90 डिग्री। तो लीजिए एक और एंगल 90 हो गया ये वाला, ठीक है। अब मैं बस और कुछ नहीं कर रहा इसमें, ठीक है। तो हमने बी ए डी भी क्या प्रूव कर दिया है, 90 डिग्री, ओके। तो पॉज करके इसको लिखें, फिर आगे चलते हैं अपन। चलिए भाई, तो तीन एंगल 90 हो चुके हैं, अब आगे चलते हैं। अब एक और एंगल 90 हमें प्रूव करना है, कर देते हैं ताकि काम पूरा हो जाएगा। ओके, अब आप देखिएगा, मैंने लिया है यहां पर एंगल बी सी डी, इसको ऐसे लिख सकते हैं B C A plus angle D C A, right, कुछ इस तरह से बी, ये वाला पॉइंट सी और ये वाला पॉइंट डी, देख रहे हैं बी सी डी, इस एंगल की बात कर रहे हैं।
राइट, ये पॉइंट ए है। तो ये जो एंगल है B C D, B C D, ये दो एंगल से मिलकर बना है, ये वाला, ये वाला। ये वाला कौन सा है, राइट, बी सी ए, ये वाला बी सी ए, और ये वाला कौन सा है, डी सी ए। इन दोनों एंगल को मिलाकर बी सी डी बना है। ये वाला एंगल कितना दे रखा है हमें यहां पर, वाई, और ये वाला एंगल कितना दे रखा है हमें, एक्स, ठीक है। तो B C D equals to B C A, ये तो हो जाएगा वाई, और डी सी ए ये कितना हो जाएगा एक्स। पर एक्स प्लस वाई तो ऑलरेडी हम लोग क्या प्रूफ कर चुके हैं, 90 डिग्री। ओके, तो एक्स प्लस वाई की जगह क्या आ जाएगा, 90, राइट। तो बी सी डी ये भी कितना प्रूव हो गया, 90, ठीक है। इसको भी पॉज करके लिखो, फिर इस क्वेश्चन का समापन समारोह करते हैं, ठीक है। काफी लंबा हो गया ये, ठीक है। वैसे देखा जाए तो क्वेश्चन इजी है, पर इसका प्रेजेंटेशन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है कि हम इसको कैसे सब्जेक्टिव वे में प्रेजेंटेशन करें। ऑब्जेक्टिव होता तो 5 मिनट में खत्म हो जाता, ठीक है। चलिए, अब मैंने इस तरह से लिखा, इन QUADRILATERAL ABCD, ठीक है, कुछ इस तरह से बना हुआ है हमारा QUADRILATERAL, ठीक है, A B C D, right, A B C D. इसमें हमने ये 90 प्रूव कर दिया है, ये 90 प्रूव कर दिया है, ये 90 और ये 90, चारों 90 प्रूव हो चुके हैं, ठीक है, राइट। तो हमने क्या क्या प्रूव कर दिया है, एंगल बी ए डी या एंगल ए भी लिख सकते हो सिंपल, ठीक है, राइट, फाइन। फिर angle B, angle B C D है ना, बिकॉज बी सी डी ये भी 90 प्रूव कर दिया है, और एंगल डी, चारों एंगल 90 प्रूव कर दिए हैं, ठीक है। That is all the four angles are right angle, सब 90 डिग्री हैं, तो therefore QUADRILATERAL ABCD is a rectangle, इसलिए क्या है, रेक्टेंगल है, ठीक है। पॉज करके लिखें भाई, फिर आगे बात करते हैं।
चलिए फाइन, तो समझ में आया होगा। तो इसको थोड़ा सा आराम से, शांति से, धीरे धीरे देखना, ठीक है, राइट, और सारी बात को समझना। और सबसे important lines and angles, triangles chapter आना ज़रूरी है, उसके बिना ये बातें समझ में नहीं आएंगी, ठीक है। ये मैं स्टार्टिंग से ही आपको बोल रहा हूँ, तो आई होप आपको बात समझ में आई होगी, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर प्रेजेंटेशन करना, ठीक है। ऑब्जेक्टिव होता तो पाँच मिनट में कर देते हम इसके इसके इक्वल, और जो वैल्यू निकालने निकाल लेते, ठीक है। पर एक सब्जेक्टिव प्रेजेंटेशन है, तो आप समझ गए सब्जेक्टिव एग्जाम्स क्यों ज़रूरी है। हमेशा आंसर निकालना इंपॉर्टेंट नहीं है, आंसर का प्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए। कहीं पे भी जाओगे तो अगर आपको अपनी किसी बात को रखना है, अपनी किसी बात को समझाना है, तो समझाने का तरीका आना चाहिए ना। तो सब्जेक्टिव इसलिए ज़रूरी होता है कि आप अपनी बात को सामने वाले को अच्छे से समझा सको, ठीक है। तो यही हमने यहाँ पर करने की कोशिश करी है, मैंने भी समझाने की कोशिश करी है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो इसके साथ जो भी homework आएगा उसको ज़रूर करिएगा और प्रेजेंटेशन पे ध्यान रखना। आपको अपनी बात टीचर को समझानी है बिना बोले, राइट। तो उसका आप ज़रूर ध्यान रखें। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। तब तक प्रैक्टिस करते रहें, पढ़ते रहें और सबसे इंपॉर्टेंट अपना ध्यान रखें। बाय।